सो गईज सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आज के contest question की आज का contest question क्या है आपको बताना है हे गईज कैसे आप लोग मैं हूँ शुभाम और आप देख रहे हैं fantasy express का youtube चैनल इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं next IPL match की धमाकिदार वीडियो होने वाले हैं हर एक स्टेट आप से शेयर करूँगा और अंत में आपसे fan to play की team भी शेयर करूँगा वीडियो को लास्त तक देखिए अब वीडियो काफी productive है और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसको like करिए चैनल को subscribe करिए और अपने friends के साथ share भी कीजिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आज के contest question की आज का contest question क्या है आपको बताना है पूरे वीडियो में मैंने रविंदर जड़ेजा कितनी बार बोला है ये तो हो गया एक बार ऐसा मैंने और कितनी बार किया है इसको मिला के यानि ये first था इसके बाद 2, 3, 4, 5 इस type से आपको count क सब्सक्राइब की तो संब्सक्राइबाद चेंड़ी सोपर किंग्स के बीच में ये मैच खेला जाएगा डिवाए पार्टेले स्पोर्ट्स अकैडमी मुंबई जहां पे LSG यानिकि लखना उन्हें अपना last मुकाबला खेला तक काफी slow venue था और spinners को भी काफी मदद मिली last match में काफी pitch जादा जो थी बहुत जादा slow पड़ गई थी तो वही कुछ मान के हम टीम मनाएंगे हाला कि toss के time आपको बिल्कुल active रहना है क्योंकि उस time पर मैं आपको बता दूँगा pitch के हाल क्या है toss conditions के साब से क्योंकि हमेशा pitch change हो रही है तो अगर आप toss के time हमारे साथ बन प्रमेश निकल के आई जैसी कि उथपपा आपको 50 पॉइंट प्रती मैश के आसपास दे रहे है शीवम दोवे 54 पॉइंट प्रती मैश दे रहे है तृपाटी 35 और 34 पॉइंट अंबती राइडू पर मैच आपको दे रहे है फैंटसी फील्ड में और अगर हम बात करें और लाउंडरस में तो यहाँ पर जड़ी जाने कुछ खास पॉइंट नहीं दिये साइपेल में क्योंकि बालिंग ये करतो रहे है बट बैटिंग ओर काफी इनका डाउन है और बालिंग में भी उत्ति विकेट टेकिंग आप्शन नहीं निकल के आ रहे है मोईन अली से टीम ब बोलर्ज की तो इसमें आपको ब्रावो का अच्छा स्टेट देखेगा नट राजन अच्छा गर रहे है ए क्रिस जॉर्डन अच्छा कर रहे है बहुए शवर का फिर भी उत अच्छा पर्फॉपोर्मेंस नहीं आया विकेट कीवरिं सेक्शन में हैạt में आमस धोनी का एव पूरण vs DJ Bravo आप देखेंगे 39 बाल्स में 56 रंदे कर 3 बार विकेट निकाली ब्रावो ने पूरण की इसके बाद आप देख सकते हैं DJ Bravo के इंग लिंसं का एक प्लियर बेटल है 32 गेंदों पे 59 रंदे के 2 बार विकेट निकाली यहाँ पर DJ Bra teaches इसके बाद हम आगे बात कर लेते हैं और देखते हैं अगला प्लियर बैटल CSK के बैटर्स को एक साइड में रख दिया और हैदराबाद के बोलर्स को एक साइड रख दिया अब इसमें कुछ प्लियर बैटल देखने को मिला जैसे की रॉबिनो थपा भोनेशर की अच्छी पिटाई करते हैं और देखिए सिर्फ एक विकेट दिया 70 बॉले फेस करी हैं बोलर्स को काफी बिडिया खेलते हैं शुरुआत में तप अच्छा कर सकते हैं इसका बोलर्स के बोलर्स के चलने के चांसे काफी लेस होंगे क्योंकि हर एक बैट्समैन इनको अच्छा खेल ला है यहाँ पे एक स्टैट में आपको नटराजन का स्टैट दिखेगा जो क्योंकि 14 बोलों में 28 रा ने 200 के स्टाइकेट से खेला और सिर्फ एक बार अपना विकेट दिया सुन्दर का देखिए राइडू के खिलाफ परफॉर्मेंस 22 गेंदों में एक विकेट निकाला 31 रन देकर इसके बाद हम बात करते हैं वेन्यू स्टैट की वेन्यू स्टैट टोटल टोटल यहां पर 5 मैचेश हो चुके हैं अब उन आखरी 5 मैचेश में सबसे पहले तो आप देखो परफॉर्मेंस 22 देखें तो रन्स कितने बन रहे हैं वो रन्स देखना बहुत ज़रूरी है लास्ट मैच में एक लो स्कोरिंग मैच हुआ और टीम्स के कैप्टन्स सबसाइब तो इसके लावा देखियें फरस्ट इनिंग में चुन ने विकिट निकाले और इस पिले मैच में इसके शे विकिट और पेस के एक विकिट ठीके लास्ट मैच मेह उसके पहले वाले मैचों तो यहाँ पर spin के 4 wicket और pace के 11 wicket spin के 3 wicket pace के 11 wicket इसके बाद यहाँ पर देखिए spin के 6 wicket pace के 11 wicket spin के 2 wicket pace के 5 wicket overall देखा गया है कि जादा तर 5 मैंसे 4 मैंचेस में pace बहुत जादा अच्छा करते spinners के मुकाबले सिर्फ last match जो था वो थोड़ा सा exceptional था जिसमें अचानक से spinners ने बहुत अच्छी गिंदवाजी कर दी और विश्णोई ने भी कहा था कि उनको काफी जादा मदद venue से मिली है क्या फिर से वही पिछ यूज होगी क्या फिर से मदद मिलेगी spinners को toss के टाइम पे देख लेंगे तो यह चीज़े थोड़ा सा फिरंस बन रहे हैं ठीक है इसके बाद हम बात कर लेते हैं पॉइंट सेबिल की पॉइंट सेबिल में CSK तीन मैसे तीनों मैच हारी है इस साल ठीक है वैसा पहली बार हुआ कि CSK अपने लगातार तीन मैचे शुरू आज सही हार गई इसके बाद SRS का देखिए दो मैसे दोनों मैचे शार गई अगर हम टीमों को कंपेर करें तो CSK थोड़ी जादा स्टॉंग है SRS पर उत्ता बिलीव मत किया जगा ओवरोल टीम मुझे अच्छी वो लगती नहीं है CSK फिर भी थोड़ी स्टॉंग टीम लगती है Head to Head में 17 में से 13 मैचे चिन्राइज जीती है Sunrise सिर्फ 4 मैचे को जीती है बैटिंग फर्स्ट करते हुए CSK ने जादा मैचे जीते है बैटिंग सेकंड करते हुए इनों ने जीते आखरी 5 मैचे भी देखिए 4 मैचे चिन्राइज के नाम पर है एक मैच Sunrise हैदराबाद के नाम पर है Recent form के हम बात कर तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा हैदराबाद के आखरी 5 मैचे जो रहे IPL में और चिन्राइज के जो आखरी 5 मैचे रहे इन दोनों ने देखिए जैसे हैदराबाद ने दो आखरी मैचे इस साल खेले उसके पहले 2021 में खेले चिन्राइज ने इस साल तीन मैचे खेले उसके पहले 2021 में खेले सारे स्टेट आपके सामने देख लिए जो टीम का क्या performance चल रहा है Head to it मैचे की बात करे आखरी दो मैचे चेजिंग में चिन्राइज ने जीते हैं Sunrise हैदराबाद से ठीक है तो चेजिंग में भी अच्छा गरती है देखिए पांच मैसे तीन मैच तो चिन्राइज चेजिंग में जीती है और एक मैच फर्स्ट बैट करके जीती है एक मैच जीती बैटिंग फर्स्ट करके इसके बाद हम बात करते हैं टीम हिस्ट्री की तो देखिए 60% का विनिंग रेट है चिन्राइज सूपर किंग्स का और सिर्फ 49 या कैली जी 50% का है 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 तो 10% जादा बेटर टीम है जी 50 जीती है और ये 60 जीत सकते हैं इसके बाद हम बात कर लेते हैं विलियम सन ओपन करेंगे अभी शेक शर्मा की साथ नंबर 3 पर राउल टरिपाटी और 4 पर इडिन मरक्रम आएंगे अगर हम बात करें performance wise तो वैसे तो Williamson को अच्छा करना चाहिए बट फिछले दो मैचेस इनके अच्छे नहीं गए है बट इसका मतलब यह नहीं कि आप इन्हें drop करें यह world class player है 32 का average hold करता है बहुत experience तो किसी भी दिन बड़ा score कर सकता है तो Williamson को हमेशे अपने पास रखिए अभी शेक शर्मा टम कार्ट पेक आप इनको grand league में try किजिए small league में यह लिनलाइक प्लेयर नहीं है इसके बाद आते है राहूल त्रपार्टी यह कभी-कभी अच्छा करते है बट इनमें भी उत्ती consistency है नहीं head trade में आखरी 3 मैं से 1 match अच्छा गया है last match मैं अच्छे form में लगे इनको टीम में लिया जा सकता है बट सबसे पहले Williamson को टीम में डालिए फिर जगे बचे तब त्रपार्टी को टीम में लाइए Markram भी काफी अच्छा कर रहे है हाला कि इनको batting position कभी 4 कभी 5 के आसपास भेज रहे तो Markram को batting position उतनी solid नहीं मिल पाईए इनके लिए best opening position होती है या फिर नंबर 3 के आसपास चार थोड़ा सा लेट हो जा रहा है इनके लिए 32 का इनका average होता है T20 में recent form देखे तो most of the matches में अच्छा कर रखा है पोजिशन टीम के खिलाफ last time 13 था बट इस time काफी बढ़िया form में है इसके बाद हम बात करने निकलास पूरण की तो T20 में ये प्लियर काफी अच्छा करता है आखरी मैच में अपना form वापस आया इनका 34 रण लगाए इनोंने और इस format में अच्छा भी करते है विकेट कीपर बेटर भी है इसके बाद आती वाशिंग्टन सुन्दर जो की आप आपको बेटिंग से भी कुछ रंस देंगे साथी साथ लास्ट मैच में दो विकेट निकाली लेफ्ट हैंडर के खिलाफ इस मैच में भी अपोदिशन टीम के पास कुछ दो से तीन लेफ्ट हैं अच्छे लेफ्ट हैंडर से जिनकी खिलाफ सुन्दर अपने कम्प्रीट च जाता है बट जिस भी दिन की बैटिंग आएगी अच्छा परफॉर्म कर सकते प्लस चार ओवर तू कंफर्म करेंगे तो यह भी इंपोर्टेंट है ठीक है इसके बाद हम आगे चलते हैं और बात करते हैं बाकी प्लेस की जिसमें आपको मिलेंगे भूमनेश्व नटराजन और उम्रान मलिक जिसमें वहनिश्व का परफॉर्मिस उत्ता अच्छा नहीं है डेथोवर्स में भी इवन उत्ता अच्छा परफॉर्मिस नहीं देखने को मिलना नटराजन फिर भी अच्छा करेंगे और उनकी साथ भूमनेश्व निच्थर भी आएंगे बट ज्यादा बाकी की भी playing 11, यानि की bench stand आप यहाँ से देख सकते हैं, यह कुछ वो players हैं, जो available हैं, और जो खेल सकते हैं, ठीक है, bench में available हैं, squad में available हैं, अब हम बात करते हैं यहाँ पे चिन्ने की playing 11 ही, क्या playing 11 के साथ चिन्ने ही जाएगी, I think कोई बदला आप नहीं करेगी, रोविन उत्पपा अगेन गायकवार की साथ open करेंगे, अब बड़ आपको यह mistake नहीं करने, कि आप गायकवार को इस match में ना pick करें, अगर आप नहीं ऐसा कर दिया, तो आप बहुत बड़ी गलती करेंगे अपनी जीवन की, क्योंकि देखिए, रुतुराज गायकवार, यह domestic mistake में आलगी level का dominance रखते हैं, इनके 3 match, unfortunately तीनों match में यह flop हो गए, ऐसा होता नहीं है, पिछले IPL में यह बहुत अच्छा खेले थे, इवन आप position टीम के खिलाफ अगर आप record देखे, तो 45-75, आखरी 2 match इसका stat है, बलकि इसको मैं punt pick बोलूँगा, और grand league player बोलूँगा, small league मे तो लही लेना, इवन grand league में सीधा captain ठोक देना, क्या पता यह आपकी किस्मत बदल दे, और grand league जितवा सकता है, उसमें potential काफी है, मोहिन अली अगर इनसे team balling करवाले, सामने वाले team में कुछ left-handers है, तो यह आपके लिए कप्तानी वाइस कप्तानी के अच्छे pick होंगे, और सिर्फ गायकवार्ड और मोहिन अली पे जादा मुझे भरूसा है, उतापपा पे भी इवन उताप भरूसा नहीं है, सामने कुछ ऐसे spinner से, जिनके सामने Robin उतापपा struggle कर सकते है, ठीक है, इसके बाद हम आजाते हैं सीधा-सीधा, रविंदर जड़े जापे, जो कि इस match में आपके लिए शायद कप्तानी बैस कप्तानी के अच्छे पेक हो, तो कि बैटिंग में नमबर पांच के आसपास आ रहे है, फिर भी उत्त अच्छा बैटिंग पोजिचन नहीं है, बॉलिंग चार ओवर कम्प्लीट कर रहे हैं, इसलिए थोड़ से इंपोटन रहेंगे, श बांच का इब देखेंगे, इन तीनों ने लास्ट मैच में डैथ में के इंदवाजी करी थी, इवन प्रोटोरियस को आखरी पांच में से दो ओवर मिले थे, तो प्रोटोरियस की इंप्रॉटन्स काफी रहेगी, हाला कि जॉर्डन प्रॉपर डैथ के इंदवाज है, और ब्रावो प्रॉपर डेथ के इंदवाज है, अभी अभी साउस अफिरिकन टीम डूइन प्रोटोरियस का काफी यूज डेथ में करने लगी थी, उसको देखते हुआ इन्हों ने भी इनका यूज करा, और यह काफी विक्टे भी ले रहा है, देखी इनका फॉर्म बहुत अच हम बात करते हैं, बाकी प्लेस की, तो बाकी प्लेस में आप देख सकते हैं, यहाँ पे तुशार देश पांडे, यह कुछ प्लेयर्स हैं जो बैंच स्टेंथ में हैं, इनका आप स्टेट देख लीजे, अगर कोई प्लेयर खेलता है बाइचेंस, तो स्टेट बेस पे आप कॉनबर, ठीक है, इसके बाद हम बात कर लेते हैं, टेथ होबर्स की, तो देखिए, CSK की तरफ से, बैस दो देखिए, रविंदर जड़े की परफॉर्मेंस कुछ और थी, अब भी वो थोड़ा सा, कैप्टेंसी इनिंग्स खेल रहे हैं, कैप्टेंस हमेशा थोड़ा सा स्ट्रेस में रहता है, और जो जो कैप्टेंसी कर रहा ना, आई पेल में, उसका परफॉर्मेंस थोड़ा तो गिरता है, तो इस चीज़ का बिलकुल ध्यान रखना, रविंदर जड़े जड़े जाप रहे हैं, प्रोटोरियस, कुछ भी हो सकता है, SRH की तब से जादा उप्शन की पास नहीं है, बहुने शवर नटराजन करते हैं, बहुने शवर थोड़े कम विकेट टिकिंग उप्शन है, अब बात करते हैं, टीम की तो देखिए मेरी टीम इस मैच में क्या होने वाली है, अगर आपको आईफोन विन करना है, 50,000 रूपीज का, तो आपको यहाँ पे खेलना है, गैजट गिववे, कैसे खेलेंगे, कुछ नहीं करना है, सबसे पहले आपको साइन अप करना है, रैफर कोड एफेक्स लगा के, क्योंकि एफेक्स यूजर्स के लिए ही ये गिववे रखा गया है, जिसमें आपको आईफोन दिया जा रहा है, आईफोन आपको कैसे मिलेगा, उसकी मैं आपको इंफोर्मिशन दे देता हूँ, सबसे पहले तो रैफर कोड एफेक्स लगा के साइन अप कर लो, जैसी आपने रैफर कोड एफेक्स लगाया, आप हो जाओगे इ फिर आपके पास समार्ट वाचेज थे, फिर आपके पास हैडफोन बगेर है, यह सब आपको मिलने है, 20 टॉप डेपॉसितर को यह प्राइज मिलेगा, और अगर प्राइज नहीं भी मिलता, फिर भी देखिए 5 परसंट आपको एक्स्टा रियल केश्ट तो मिली रहा है, य description में लिंक के दिया हुआ है, refer good FX ज़रूर लगाना ताकि आपको ये benefit मिले क्योंकि ये सिर्फ हो सिर्फ FX family के लिए special है, अब बात करते हैं टीम की तो मेरे टीम में निकलस पूरण आये है, रुतुराज गायकवाड आये है, विलियम सन आये, सुन्दर, रमारियो शेफर्ड, प्रोटोरियस, मोहिन अली, रविंदर जड़ेजा, नटराजन, ब्रावो और क्रे जॉर्डन, कप्तानी मैंने दी है, रविंदर जड़ेजा को जो पूरे चार ओवर कर रहे है, पांच-क्यास पस बैटिंग करने भी आ रहे है, और वाइस कप्तानी मैं खेल रहे है, तो आपके लिए special option बता दू, रुतुराज गायकवार्ड और केन ब्लेमसन, दोनों ही बहुत quality batsmen है, बर दोनों के दोनों अभी इस IPL में चले नहीं है, तो बहुत अता चांस रहेगा आपके लिए grand league अगरा खेलो, तो इन दो players को ज़रूर अपने team में try कर ल टेल पर, टेलीग्राम का link की video की description में है, जाकर join कर लीजे और comment section में भी सबसे उपर pin कर रखा है, contest में जरूर पाट लीजे जिसमें मैंने आपसे पूछा है, रविंदर जड़जा मैंने इस वीडियो में कितनी बार बोला है, तो गईज वीडियो करते खतम, पसंदा है तो